नमस्कार, YouTube चैनल स्वस्त जीवन स्वस्त विचार पर आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है वित्रों हम लोग एक अपनी रुटीन लाइफ में एक बहुत छोटी सी मिस्टेक करते हैं यह है कि हम लोग जैसे ही खाना खाते हैं, खाना खाने के तुरंत बाद हम लोग पानी पी लेते हैं या फिर इसके अपोजिट साइड एक मिस्टेक यह भी करते हैं, बहुत छोटी सी गलती है वो ये है कि हम लोगों ने अभी लोठा भरके ग्लास दो ग्लास हमने पानी पिया है और हम तुरंथ खाना खाने बेड़ गए अब मित्रों ये अभ्यास हमारे जीवन में एक एसा रूटिन लाइफ में प्रैक्टिस सी हो गई है कि खाना खाने के तुरंद बाद पानी पिना मित्रों हमारी माताएं बेहने हमारे रसोईगर में किचन में बहुत मेहनत करके खाना बनाती है और उस बोजन में बहुत सारे पौशक तत्व होते हैं अब जितने भी nutrition हम उस खाने में होते हैं वो हमारे शरीर को पूरी तरह से मिल जाए हमारा खाया पिया, हमारे शरीर को लगे यह हर एक इंसान की चाहत होती कि जो कुछ भी मैं खा रहा हूँ वो मेरे शरीर को फाइदा पहुचाए और मुझे बहुत ताकत पिले, शक्ती मिले यह आप भी चाहते हैं और हमें भी चाहते हैं हम सभी चाहते हैं लेकिन एक छोटी सी mistake की वज़े से उसको mistake नहीं कहें हमारे ही द्वारा किया गया एक छोटा सा अब्यास है उसको बदलने की आवशकता है और वो यह है कि खाना खाते ही खाने के तुरंट बाद हम लोग पानी पी लेते हैं इससे होता क्या है अब आप पुछेंगे कि आखिर खाना खाते ही जब हम तुरंट पानी पी लेते हैं इससे आकिर फर्क क्या पढ़ता है, खाना तो पेट में पचेगा, इतनों इससे छोटा नहीं, बहुत बड़ा फर्क पढ़ता है, और वो फर्क ये पढ़ता है, कि जैसे हमने खाना खाया, वो खाना हमारी पेट में गया, उसके तुरंत बाद हम पानी पी लेते हैं, अब पा पाचक रस बनना स्टार्ट हो जाते हैं और वो पाचक रस जैसे उनको HCL टाइप कुछ बहुत जो बोजन को गला दे जो बोजन को तोड़ दे एसे पाचक रस बनना शुरू हो जाते हैं उसी को हम कहते हैं जटरागनी जटरागनी का मतलब यह नहीं कि कोई अंदर आग लग आग नहीं कुछ पाचक द्रव्य कुछ ऐसे लिक्विड कुछ ऐसे गाड़े द्रव्य लिक्विड बनते रस कह सकते उनको वो बनना शुरू होते हैं जैसे हम खाना खाते रहते हैं अब वो खाने को क्या करते हैं कि बहुत जल्दी गल आते हैं उसको तोड़ते हैं और आगे ड्रांसफर करते हैं आतों में इंटेस्टाइन में आगे भेशते हैं अब क्या होता है कि जैसे ही हमने खाना खाया और उपर से हमने ग्लास दो ग्लास पानी पी लिया इससे हमारा मन तो तरप तो हो जाएगा संतुष्टी मिलेगी गुट फिलिंग होगी लेकिन वो पाचक रस बहुत पतले हो जाएंगे उनमें जो ताकत होनी चाहिए जो अगनी है उसी को तो केते हैं अगनी बुझ गई जट्रागनी बुझ गई तो वो पाचक रस जैसे ही कमजोर पड़ जाएंगे पतले हो जाएंगे तो आपके द्वारा चो खाया पिया जितने अभी पोशक तत्वों बड़ा खाना है वो ठीक से गलेगा नहीं और ठीक से वो दीरे दीरे सड़ना शुरू होगा अब आप सोच सकते हैं कि शरीर में हम इतनी महनत से कमाया हुआ खाना हमारी माताओं बेहनों इतनी महनत से बनाया वो हम खा करके उसको पचाने की बजाए सड़ा रहें कैसा लगा यह सुन कर गए मित्रों आपको सिर्फ एक छोटा सा प्रैक्टिस करनी एक अभ्यास आपकी जीवन में लाना है और वो यह है कि खाना खाने के एक से डेड़ गंटे बाद पानी पीना है बस इतना सा काम आपको अपनी रूटिन लाइफ में करना है अब इसके फायदे क्या क्या है ध्यान से सुनना फायदा यह है कि सबसे पहले आपके द्वारा खाया पिया बहुत आराम से उस एक डेड़ गंटे में पच जाएगा अब क्या होगा कि जिसे वो खाना पचेगा इससे बहुत सारा रस बनेगा लिक्विट फॉर्मेट में गल जाएगा खाना वो रस जब आपकी आंतों में जाएगा तब आंतों के आसप बोजन करने के तुरंत बाद पानी नहीं पिए एक से डेड़ गंटे बाद ही पानी पिना है या फिर इसके अपोजिट इसका दूसरा पहलू देखें तो अगर आपने अभी पानी पिया है एक गलास दो गलास लोठा बरके आपको बहुत तेज प्यास लग रही थी पानी आपने पी लिया तो आप क्या करेंगे पानी पीने के फिर एक से डेड़ गंटे बाद ही अपना वोजन करें बस इतना सा अभ्यास आपको आपकी जिंदगी में रखना है कि अगर आप खाना खाते ही तुरंत बाद पानी पी लेते हैं तो इससे मोटापा बढ़ता है वजन भी संतुलित रखना है पोशक तत्व भी पूरे लेने है तो आपको खाना खाने के एक से डेड़ गंटे बाद पानी पीना है मित्रो कई बार ये भी देखा जाता है कि खाना अगर बहुत बहुत तीखा पन है या फिर गले में थोड़ी सी खुशकता आ गई है थोड़ा र गूट आप हलका गुणगुणा पानी पी सकते हैं इससे गुणगुणा पानी पीने से आपको जट्रागनी है वो मंद नहीं पड़ेगी वो खतम नहीं होगी पर आपको एक से दो गूट तक ही limited रहना है ऐसा नहीं कि आपको गुणगुणा पानी आप गलास बर के पी थोड़ा गले में खलाश जैसा लग रहा है तो आप एक से दो गूट पानी गुन-गुना करके पी सकते हैं तो मित्रों इस वीडियो में आपने समझा और जाना कि बोजन के बाद तुरंत बाद आपको पानी नहीं पीना चाहिए एक छोटा सा अव्यास मेरी इतनी सी बात आप मानेंगे तो आपके जीवन में दीरे दीरे ही सही पर बहुत बड़ा परिवर्तन देखने को मिलेगा आपका खाया पी अगर आपके शरीर को लग जाए आपके खाय हुए खाने के पोशत तत्वा आपके शरीर को प्रॉपर तरीके से मिल जाए तो इससे बड़ी बात और क्या हो सकती मित्रों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही बहुत जल्दी मैं आपके लिए एक और नया वीडियो लेकर के आऊँगा और हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें मित्रों हमारे चैनल का उद्देश है आप तक हेल्द से रिलेटेड अच्छे विचारों से रिलेटेड मोटिवेशन से रिलेटेड बहुत सारी सही और सटिक जानकारिया पहुँचाना तो बेल आइकन के बटन को जरूर प्रेस करें ताकि इसी तरीके का कंटेंट और नए वीडियो आप तक जैसे ही पहुँचे आपको नोटिफिकेशन मिल जाए आज के लिए फिलहाल इतना ही नमस्कार